नमस्काल, मैं पृतिक्षा जा एसेसीय न्यूस से पूल्पी सिंभुम जिले में चोरी रुपने का नाम नहीं ले रही है जब शेकपुर सहर के विभेनिक छेत्रों में प्रती दिन तीन चार चोरियां हो रही है और पुलिस मुगदर सर बनी हुई है कुछ चोरी की घटनाये छोड़ दे तो बांकी में पुलिस को सफलता नहीं मिली है बीती रात बिर्शा नगर जोन नमबर 6 में चंदन भटाचारी के घर में चोरी हो गई सबसे बड़ी बात यह है कि दो तल्ला के उपर चोर छट के माध्यम से प्रवेश किया और नगदी एवं सोने के गैने लेकर चंपत हो गया चंदन भटाचारी ने बताया कि लगभग 6 लाख रुप्यों के चोरी आभुशनों को मिला कर हुई है हमें ऐसा लगता है कि घर में कुछ स्प्रे भी मारा गया है क्योंकि जहां मेरे पिताजी रात में 2-3 बार उठते है वह उठे ही नहीं और हम सब की नीम सार बजे के बाद खुली है कुछ गंध जैसा भी महसूस हुआ है हाला कि पुलिश ने आस्वासन दिया है कि जल्दी चोर को गिरफतार कर लेंगे लेकिन चन्दभटाचारी का कहना है कि मेरे दो घर छोड़कर पिछले 2-3 निन पहले उस घर में भी चोरी हुई थी लगातार चोरी हो रही है लेकिन पुलिस हाथ पर हाथ धरे बैठी हुई है कुछ स्प्रेवों का साइद स्मेल भी आ रहा था जो मेरा पिता जी 2-3 बार बादरूम जाता है हम भी जाता है लेकिन काल जगी नहीं पाया एकदम साथ बाजे उठे जगे और यहां पर चोरी पुरा हमेशा चोरी हो रहा पुलिस का कुछ यह नहीं है बगल में भी चोरी हो दो-तीन बेन पहले उसमें कुछ नहीं है तला जब छाद में हम तला लागा के सब सोया है लेकिन उपर से छाद में चड़के घटना घटाया हमारा चाद ढलने का था धलाई करने का था उसका पैसा हम बंदू-बंदव से उधारी धार उधारी दीन द करना था उसको भी रखाए थे पुलिस किया है पुलिस चान्मिन करके गिया देखके गिया तिन रखी ताजा अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहें यूट्यूब और फेस्बूक पर साथ ही हमारे चानल को लाइक शेर और सबस्क्राइब करना ना भूले